सुप्रभात प्यारे बच्चों, मैं संजीत पांडे, प्रवक्ता Divine Public School Mohanapur Gorakhpur के वीडियो पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। बच्चों, आज हम कक्षा 11वीं विषय हिंदी, रचनात्मक अभिव्यक्ति और माध्यम, पाठ्य पुस्तक का नाम है रचनात्मक अभिव्यक्ति और माध्यम का शीर्षक है, जो बुक में आपके सेकंड या थर्ड और इसमें पांचवा अध्याय है जनसंचार माध्यम। आपका शीर्षक होगा जनसंचार माध्यम, उसका द्वितीय व्याख्यान देखेंगे। गए दिनों में हम प्रथम व्याख्यान देखे थे और प्रथम व्याख्यान में हमने कई सारी चीज़ें देखी थी, जैसे कि संचार का परिचय देखा था, संचार का महत्व और परिभाषा देखा था, संचार और अपना जीवन देखा था, जनसंचार कितना हमारे लिए उपयोगी है ये हम लोग देखे थे, संचार क्या है इस पे भी हम लोगों ने चर्चा किया था और संचार के तत्वों पर भी हम लोगों ने चर्चा किया था। साथ ही साथ संचार के प्रकार से भी हम अवगत हो चुके थे और संचार की विशेषताएं भी हम जान चुके थे। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, जनसंचार के कार्य। आज का जो शीर्षक होगा द्वितीय लेक्चर में, अर्थात द्वितीय व्याख्यान में जो हमारा शीर्षक होगा जनसंचार माध्यम का, उसमें हम पढ़ेंगे जनसंचार के कार्य। तो जनसंचार के कार्य क्या थे, भारत में जनसंचार का विकास कैसे हुआ, समाचार पत्र पत्रिकाएं कौन सी थी, पत्रिका के सोपान कौन से हैं, स्वतंत्र भारत के प्रमुख समाचार पत्र कौन से थे, रेडियो क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई, टेलीविज़न क्या है, टेलीविज़न का उद्देश्य क्या था लाने के पीछे, सिनेमा क्या है, इंटरनेट क्या है, आदि आदि माध्यमों को देखेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपके एग्जामिनेशन में इससे फाइव नंबर के पाँच नंबर के क्वेश्चन आएंगे जो वन नंबर ही होंगे। शॉर्ट आंसर देना होता है, वन लाइन का आंसर इसका देना होता है, वन क्वेश्चन होते हैं, वैसे करके आपको पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं आज हम कि जनसंचार के कार्य क्या क्या। तो कहते हैं कि जिस प्रकार संचार के कई कार्य हैं, उसी तरह जैसे संचार के कार्य आपने देखा, उसी तरह जनसंचार जो होता है इसके भी कार्य हैं। तो जनसंचार माध्यमों के भी कई कार्य होते हैं और उनमें से कुछ प्रमुख कार्य इस प्रकार हैं जो निम्न हैं। पहला है सूचना देना। जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य सूचना देना होता है। हमें उनके ज़रिए ही दुनिया से सूचनाएँ प्राप्त होती है। हमारा, हमारी ज़रूरतों का बड़ा हिस्सा जनसंचार माध्यम के ज़रिए ही पूरा होता है। और इसका दूसरा पॉइंट है शिक्षित करना। तो जनसंचार माध्यम सूचनाओं के ज़रिए हमें जागरूक बनाते हैं। लोकतंत्र में जनसंचार माध्यमों की एक महत्वपूर्ण भूमिका जनता को शिक्षित करने की है। यहाँ शिक्षित करने से आशय उन देश उन देश दुनिया का हाल से परिचित कराना और उनके प्रति सजग बनाना आदि से तात्पर्य है। तीसरा है मनोरंजन करना। जनसंचार का जो तीसरा माध्यम है वो मनोरंजन <laughs> कराने के तात्पर्य से है, जिसमें सिनेमा, टीवी, रेडियो, संगीत के टेप, वीडियो और किताबें आज मनोरंजन के प्रमुख माध्यम है। यही ना है मनोरंजन का आपके पास माध्यम क्या है, तो यही माध्यम है। एजेंडा तय करना। तो जनसंचार माध्यम सूचनाओं और विचारों के जरिए किसी देश और समाज का एजेंडा भी तय करते हैं। जब समाचार पत्र और समाचार चैनल किसी खास घटना या मुद्दे को प्रमुखता से उठाते हैं या उन्हें व्यापक कवरेज देते हैं तो ये घटनाएँ या मुद्दे आम लोगों में चर्चा के विषय बन जाते हैं। किसी घटना या मुद्दे को चर्चा का विषय बनाकर जनसंचार माध्यम सरकार और समाज को उस पर अनुकूल प्रतिक्रिया करने के लिए बाध्य कर देता है। ऐसी गतिविधियाँ देखने को मिलती है। अगला क्या है? एजेंडा तय करना। जनसंचार माध्यम सूचनाओं और विचारों के जरिए किसी देश और समाज का एजेंडा भी तय करते हैं। जब समाचार पत्र और समाचार चैनल किसी खास घटना या मुद्दे को प्रमुखता से उठाते हैं या उन्हें व्यापक कवरेज देते हैं तो वे घटनाएँ या मुद्दे आम लोगों में चर्चा के विषय बन जाते हैं। किसी घटना या मुद्दे को चर्चा का विषय बनाकर जनसंचार माध्यम सरकार और समाज को उस पर अनुकूल प्रतिक्रिया करने के लिए बाध्य कर देते हैं। अगला है निगरानी करना। तो किसी लोकतांत्रिक समाज में जनसंचार माध्यमों का एक और प्रमुख कार्य सरकार और संस्थाओं के कामकाज पर निगरानी रखना भी है। अगर सरकार कोई गलत कदम उठाती है या किसी संगठन संस्था में कोई अनियमितता बरती जा रही है तो उसे लोगों के सामने लाने की ज़िम्मेदारी जनसंचार माध्यम पे होती है। और नेक्स्ट और लास्ट होगा कि विचार विमर्श के मंच भी वो होते हैं। अगला शीर्षक जो होगा नेक्स्ट और लास्ट है इसके कार्य में, जनसंचार के कार्य में छठा है विचार विमर्श के मंच। जनसंचार माध्यम का एक कार्य यह भी है कि वे लोकतंत्र में विभिन्न विचारों की अभिव्यक्ति का मंच उपलब्ध कराते हैं। इसके ज़रिए विभिन्न विचार लोगों के सामने पहुँचते हैं। जैसे किसी समाचार पत्र के संपादकीय पृष्ठ पर किसी घटना या मुद्दे पर विभिन्न विचार रखने वाले लेखक अपनी राय व्यक्त करते हैं। इसी तरह संपादक के नाम चिट्ठी स्तंभ में आम लोगों को अपनी राय व्यक्त करने का मौका मिलता है। इस तरह जनसंचार माध्यम विचार विमर्श के मंच के रूप में भी काम करते हैं। अगला है कि भारत में जनसंचार माध्यम का विकास कैसे हुआ। एक और बात हमारे सामने आती है कि भारत में जनसंचार माध्यम का विकास कैसे होता है। तो कहते हैं भारत में जनसंचार माध्यम का इतिहास बहुत पुराना है, अर्थात वर्षों पहले, बहुत बहुत सालों पहले, बहुत वर्षों पहले इसके बीच पौराणिक काल के मिथकीय पात्रों में मिल जाने, मिल जाते हैं। जैसे देव ऋषि नारद को भारत का पहला समाचार वाचक माना जाता है। आप ध्यान देंगे और नोट करेंगे इस लाइन को कि पहला समाचार वाचक किसे माना जाता है, तो देव ऋषि नारद को। ऐसा पूछ सकता है क्वेश्चन दे करके कि पहला समाचार वाचक किसे माना जाता है, तो आप आंसर में बताएँगे कि देव ऋषि नारद को। तो <clears throat> कहता है कि जब हमारा महाभारत हुआ करता था, जब हमारे रामचरितमानस हुआ करते थे, जब हमारे शिव पुराण हुआ करते थे, ऐसे प्राचीन कालों से इसकी <laughs> स्थिति को देखने को मिलता है कि इसका विकास तभी से संभव हो पाया। और सबसे पहले जो समाचार वाचक थे वह देव ऋषि नारद को माना जाता है। जो वीणा की मधुर झंकार के साथ धरती और देवलोक के बीच संवाद सेतु थे, उन्हीं की तरह महाभारत काल में महाराज धृतराष्ट्र और रानी गंधारी को युद्ध की झलक दिखाने और उसका विवरण सुनाने के लिए जिस तरह संजय की परिकल्पना की गई, वह एक अत्यंत समृद्ध संचार व्यवस्था की ओर इशारा करती है। फिर कहता है, एक और उदाहरण देता है कि चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक जैसे सम्राटों के शासनकाल में अस्थायी महत्व के संदेशों के लिए शिलालेखों और सामयिक या तात्कालिक संदेशों के लिए कच्ची स्याही या रंगों में संदेश लिखकर प्रदर्शित करने की व्यवस्था की जो मजबूती हुई, तब बाकायदा रोज नमाचा लिखने के लिए कर्मचारी नियुक्त किए जाने लगे और जनता के बीच संदेश भेजने के लिए भी सही व्यवस्था ठहरा दी गई। ऐसी स्थिति में देखने को मिलता है। फिर कहता है कि जनसंचार के आधुनिक माध्यमों के जो रूप आज हमारे सामने यहाँ हैं, वे निश्चय ही हमें अंग्रेज़ों से मिले हैं। चाहे समाचार पत्र हो या रेडियो हो या टेलीविज़न हो या इंटरनेट, सभी माध्यम पश्चिम से ही आए हैं। हमने शुरुआत में उन्हें उसी रूप में अपनाया, लेकिन धीरे धीरे वे हमारी संस्कृत, सांस्कृतिक विरासत के अंग बनते चले गए, चाहे फ़िल्म हो या टीवी सीरियल। एक समय के बाद वे भारतीय नाट्य परंपरा से परिचित होने लगे। इसलिए आज के जनसंचार माध्यमों का खाका भले ही पश्चिमी हो, लेकिन उनकी विषय वस्तु और रंग रूप भारतीय ही है। जनसंचार माध्यम के वर्तमान प्रचलित रूपों में सबसे प्रमुख है कि समाचार पत्रिकाएँ, रेडियो, टेलीविज़न, सिनेमा और इंटरनेट। इन माध्यमों के ज़रिए जो भी सामग्री आज जनता तक पहुँच रही है, राष्ट्र के मानस का निर्माण करने में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका दिखाई दे रही है। एक और अगला उदाहरण आता है कि समाचार पत्रिकाएँ कौन कौन सी हैं। तो जनसंचार की सबसे मज़बूत कड़ी पत्र पत्रिकाएँ या प्रिंट मीडिया ही रहा है। कह सकते हैं कि वो सबसे बड़ा इसका संबल रहा है, सबसे बड़ा इसका सहारा रहा है। और प्रिंट मीडिया और पत्र पत्रिकाएँ को ही ये आगे कर करके और लोगों तक पहुँचने का कार्य इसके माध्यम से किया जा सका। हालाँकि अपने विशाल दर्शक वर्ग और तीव्रता के कारण रेडियो और टेलीविज़न की ताकत ज़्यादा मानी जा सकती है, लेकिन वाणी को शब्दों के रूप में रिकॉर्ड करने वाला आरंभिक माध्यम होने की वजह से प्रिंट मीडिया का महत्व तो हमेशा बना रहेगा। आज भले ही print television oh sorry print radio television या इंटरनेट किसी भी माध्यम से खबरों के संचार को प्रकाशित कहा जाता हो, लेकिन आरंभ में केवल प्रिंट माध्यम के ज़रिए खबरों के आदान प्रदान को ही पत्रकारिता कहा जाता था। सिर्फ सिर्फ एक ही माध्यम होता था और वो है प्रिंट माध्यम, और उसी को इसके तहत रखा जाता था। अगला है पत्रकारिता के सोपान। तो इसके निम्नलिखित तीन सोपान हैं। तो पहला कौन सा है? तो पहला है कि समाचार पत्रों को संकलित करना, दूसरा है उन्हें संपादित कर छापने लायक बनाना, तीसरा है पत्र या पत्रकार के रूप में छाप कर पाठकों तक पहुंचाना। यद्यपि ये तीनों काम परस्पर जुड़े हुए हैं, पर पत्रकारिता के अंतर्गत पहले दो कामों को शामिल किया जाता है। जहां बाहर से खबरें लाने का काम संवाददाता का होता है, वहीं तमाम खबरों, लेखों, फीचर को व्यवस्थित तरीके से।
संपादित करने और सुरुचिपूर्ण ढंग से छापने का काम संपादकीय विभागों में काम करने वाले संपादकों का होता है। आज पत्रकारिता का क्षेत्र भी बहुत व्यापक हो चला है। खबर का संबंध किसी एक या दो विषयों से नहीं, दुनिया के किसी भी कोने की घटना समाचार पत्र बन सकती है, बशर्ते कि उनमें पाठकों की दिलचस्पी हो या उसमें सार्वजनिक हित निहित हो। अगला एक और शीर्षक बनता है हम लोगों के सामने कि भारत में अखबारी पत्रकारिता का आरंभ कब हुआ। अब इसको ध्यान से देंगे तो ये यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनेगा कि भारत में अखबारी पत्रकारिता की शुरुआत सन अट्ठा सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में, भारत में अखबारी पत्रकारिता की शुरुआत सन सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में भारत में, देखिएगा ध्यान दीजिएगा कि भारत में अखबारी पत्रकारिता की शुरुआत सन 1780 ईस्वी में जेम्स ऑक्स्ट हिस्की के बंगाल गजट से हुई, जो कलकत्ता से निकलता था, जबकि हिंदी का पहला साप्ताहिक पत्र उदंड मार्तंड, ध्यान दीजिएगा कि हिंदी का पहला साप्ताहिक पत्र उदंड मार्तंड भी कलकत्ता से ही सन 1826 में पंडित जुगल किशोर शुक्ल के संपादन में निकला था। हिंदी भाषा के विकास में शुरुआती अखबारों और पत्रिकाओं ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस लिहाज से भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम सम्मान के साथ लिया जाएगा, जिन्हें कई पत्रिकाएँ निकाली। आज़ादी के आंदोलन में भारतीय पत्रों ने अहम भूमिका निभाई। महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक, मदन मोहन मालवीय जैसे नेताओं ने लोगों को जागरूक बनाने के लिए पत्रकार की भी भूमिका निभाई। गांधी जी को हम समकालीन भारत का सबसे बड़ा पत्रकार कह सकते हैं, क्योंकि आज़ादी दिलाने में उनके पत्रों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आज़ादी के पहले के प्रमुख पत्रकारों में यहाँ से देखिएगा कि आज़ादी के पहले के प्रमुख पत्रकार कौन-कौन से हैं पूछ सकता है, तो उसमें गणेश शंकर विद्यार्थी, माखनलाल चतुर्वेदी, महावीर प्रसाद द्विवेदी, बाबू विष्णु राव <coughs> पराड़कर, प्रताप नारायण मिश्र, शिवपूजन सहाय, राम वृक्ष बेनपुरी और बाल मुकुंद गुप्त इत्यादि हैं। उस समय महत्वपूर्ण अखबार और पत्रिकाओं में केसरी, हिंदुस्तान, सरस्वती, हंस, कर्मवीर, आज, प्रताप, प्रदीप और विशाल भारत आदि प्रमुख <coughs> उस समय की पत्रिकाएँ हैं। और स्वतंत्र भारत के प्रमुख समाचार पत्र कौन-कौन से, अगर इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने बनते हैं कि स्वतंत्र भारत के प्रमुख समाचार पत्र कौन-कौन से हैं, तो आप क्या करेंगे, तो आप देखेंगे कि आज़ादी के बाद के प्रमुख हिंदी अखबारों में नव भारत टाइम्स, जनसत्ता, नई दुनिया, राजस्थान पत्रिका, अमर उजाला, दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण और पत्रिकाओं में धर्मयुग, साप्ताहिक हिंदुस्तान, दीनमान, रविवार, इंडिया टुडे, आउटलुक का नाम लिया जा सकता है। इनमें से कई पत्रिकाएँ बंद हो चुकी हैं। आज़ादी के बाद के हिंदी के प्रमुख पत्रकारों में सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, रघुवीर सहाय, धर्मवीर भारती, मनोहर श्याम जोशी, राजेंद्र माथुर, प्रभाष जोशी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, सुरेंद्र प्रताप सिंह का नाम लिया जा सकता है। ये उसमें के हैं। अब आता है एक शीर्षक की रेडियो। रेडियो का विकास कब हुआ, रेडियो कैसे हुई। अब दो चीज़ें इसमें से देखिएगा, गौर से देखिएगा कि भारत में अखबारी पत्रकारिता की शुरुआत कब हुई, तो सन अठारह सौ अस्सी ईस्वी में जेम्स आक हिस्की ने बंगाल गजट से हुई, जो कोलकाता से निकला था। उदंड मार्तंड पहला साप्ताहिक, हिंदी का पहला साप्ताहिक पत्र था उदंड मार्तंड, भी कलकत्ता से ही सन 1826 में पंडित जुगल किशोर शुक्ल के संपादन में निकला था। ये आप ध्यान देंगे, दो चीज़ें इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको आप ध्यान देंगे। अगला है रेडियो। तो पत्र पत्रिकाओं के बाद जिस माध्यम ने दुनिया को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया वह रेडियो है। पत्र पत्रिकाओं के बाद जिसका अगर कोई स्थान आता है समाचार की दुनिया में तो वह रेडियो है। सन अठारह सौ पंचानवे में जब इटली के इलेक्ट्रॉ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जी मार्कोनी, देखिएगा रेडियो का आविष्कार किसने किया था, तो इटली के इंजीनियर थे जी मार्कोनी, जिनका नाम था जी मार्कोनी। तो आप ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जी मार्कोनी ने वायरलेस के जरिए ध्वनियों और संकेतों को एक जगह से दूसरी जगह भेजने में कामयाबी हासिल की। तब रेडियो जैसा माध्यम अस्तित्व में आया। पहले विश्व युद्ध तक यह सूचनाओं के आदान प्रदान का एक महत्वपूर्ण औजार बन चुका था। भारत में सन अठारह सौ बानवे ईस्वी में रेडियो की शुरुआत हुई। भारत में सन अठारह सौ बानवे ईस्वी में रेडियो की शुरुआत हुई। ध्यान देंगे, भारत में रेडियो की शुरुआत कब हुई, तो अठारह सौ बानवे ईस्वी में। 1921 ईस्वी में मुंबई में टाइम्स ऑफ इंडिया के डाक तार विभाग के सहयोग से संगीत कार्यक्रम प्रसारित किया। 1936 में विधिवत ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना हुई और आज़ादी के समय तक देश में कुल नौ रेडियो स्टेशन खुल चुके थे, जिसमें लखनऊ, दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, मद्रास मद्रास, चेन्नई, तिरुचिरापल्ली, ढाका, लाहौर और पेशावर। इनमें से तीन रेडियो स्टेशन विभाजन के साथ पाकिस्तान के हिस्से में चले गए। आज़ादी के बाद भारत में रेडियो का एक बेहद ताकतवर माध्यम के रूप में विकसित हुआ। आज आकाशवाणी देश की 24 भाषाओं में, अब देखिएगा यहाँ भी नोट करने वाली बात है, कई सारे क्वेश्चन इससे बन रहे हैं कि आकाशवाणी कितने भाषाओं में प्रकाशित होती है, तो 24 भाषाओं में। कितनी बोलियों में, तो 146 बोलियों में कार्यक्रम प्रस्तुत कर रही है। देश की छियानवे प्रतिशत आबादी इस <laughs> आबादी तक इसकी पहुँच है। उन्नीस सौ तिरानवे में एफएम फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन की शुरुआत के बाद रेडियो के क्षेत्र में कई निजी कंपनियाँ भी आगे आई हैं, लेकिन अभी उन्हें समाचार और समसामयिक कार्यक्रमों के प्रसारण की अनुमति नहीं है। रेडियो एक ध्वनि माध्यम है। इसकी तत्कालिकता, घनिष्ठता और प्रभाव के कारण गांधी जी ने रेडियो को एक अद्भुत शक्ति कहा था। ध्वनि तरंगों के जरिए यह देश के कोने-कोने तक पहुँचता है। दूर दराज के गाँव में जहाँ संचार और मनोरंजन के अन्य साधन नहीं होते हैं, वहाँ रेडियो ही एकमात्र साधन है। इसलिए भारत के दूर दराज के इलाके में लोगों ने रेडियो क्लब बना लिया। आकाशवाणी के अलावा सैकड़ों निजी एफएम स्टेशन और बीबीसी वॉइस और America Deutsche Welle, radio Germany, Moscow radio, radio Beijing, radio Australia जैसे कई विदेशी प्रसारणों और हैम अमेच्योर रेडियो क्लबों, स्वतंत्र समूह द्वारा संचालित पंजीकृत रेडियो स्टेशनों का जाल बिछा हुआ है। इस तरह से इसका धीरे धीरे विकास देखने को मिलता है। अगला एक आता है टेलीविज़न। और टेलीविज़न क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई, कैसे हुई? तो आज टेलीविज़न जनसंचार का सबसे लोकप्रिय और ताकतवर माध्यम बन गया है। पिछले जो प्रिंट मीडिया थी, जो रेडियो था, उसको भी पीछे छोड़ कर करके और वर्तमान में जो <laughs> टेलीविज़न है ये सबसे आगे निकल गया है। प्रिंट मीडिया के बाद शब्द और रेडियो की ध्वनियों के साथ जब टेलीविज़न के दृश्य मिल जाते हैं तो सूचना की विश्वसनीयता कई गुना बढ़ जाती है। अब लोगों के पर्दों पर, अर्थात लोगों की आँखों के सामने, मन मस्तिष्क पर लिखा हुआ भी और आवाज़ युक्त चीज़ें देखने को मिलने लगी और जहाँ घटनाएँ घटित होती थी उसका दृश्यांकन भी होने लगा। तो जब दृश्यांकन होने लगा तब ये उनके प्रति जो लोगों का जनसमूह था उसकी आसक्ति उनके प्रति अचानक बढ़ती चलती चली गई। भारत में टेलीविज़न की शुरुआत यूनेस्को की एक शैक्षिक परियोजना के अंतर्गत 15 सितंबर पंद्रह सौ उनसठ को हुई। ध्यान दीजिएगा कि भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई, तो 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी। इसका मकसद इसका मकसद टेलीविज़न के ज़रिए शिक्षा और सामुदायिक विकास को प्रोत्साहित करना था। इसके तहत दिल्ली के आसपास के गाँव में दो टीवी सेट लगाए गए, जिन्हें 200 लोगों ने देखा था। यह हफ़्ते में दो बार एक एक घंटे के लिए दिखाया जाता था, लेकिन 1965 में स्वतंत्रता दिवस से भारत में विविधता टीवी सेवा का आरंभ हुआ। तब रोज़ एक घंटे के लिए टीवी कार्यक्रम दिखाया जाने लगा। 1975 ईस्वी 1975 तक दिल्ली, मुंबई, श्रीनगर, अमृतसर, कोलकाता, मद्रास और लखनऊ में टीवी सेंटर खुल गए, लेकिन 1976 तक टीवी सेवा आकाशवाणी का हिस्सा थी। एक अप्रैल 1976 से इसे अलग कर दिया गया, इसके दूरदर्शन का नाम दिया गया और उन्नीस सौ चौरासी में इसकी रजत जयंती मनाई गई। इस तरह से इसका विकास हुआ। कहते हैं टेलीविज़न के उद्देश्य क्या क्या हैं? तो टेलीविज़न के उद्देश्य हैं सामाजिक परिवर्तन। पहला है सामाजिक परिवर्तन, दूसरा है राष्ट्रीय एकता, तीसरा है वैज्ञानिक चेतना का विकास, चौथा है परिवार कल्याण को प्रोत्साहन, पांचवा है कृषि विकास और छठवां है पर्यावरण संरक्षण, सातवां है सामाजिक विकास, खेल संस्कृति का विकास, सांस्कृतिक धरोहर को प्रोत्साहन। दूरदर्शन ने देश की सूचना, शिक्षा और मनोरंजन की ज़रूरतों को पूरा करने की दिशा में उल्लेखनीय सेवा की है, लेकिन लंबे समय तक सरकारी नियंत्रण में रहने के कारण इसमें ताजगी का अभाव खटकने लगा और पत्रकारिता के निष्पक्ष माध्यम के तौर पर यह अपनी जगह नहीं बना पाया। अलबत्ता मनोरंजन ने एक लोकप्रिय माध्यम के तौर पर इसने अपनी एक खास जगह बना ली। टेलीविज़न का असली विस्तार तब हुआ जब भारत में देसी निजी चैनलों की बाढ़ आने लगी। अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में जी टीवी और स्टार टीवी के बीच अनुबंध हुआ। इसके बाद समाचार के क्षेत्र में भी जी न्यूज़ और स्टार न्यूज़ नामक चैनल आए और सन 2002 के दो में आज तक के स्वतंत्र चैनल के रूप में आने के बाद जो तो समा, जैसे समाचार चैनलों की बाढ़ सी आ गई, जहाँ पहले हमारे सार्वजनिक प्रचार प्रसारक दूरदर्शन का उद्देश्य राष्ट्र निर्माण और सामाजिक उन्नयन था, वहीं इन निजी चैनलों का मकसद व्यवसायिक लाभ कमाना रह गया। इसमें उन <laughs> जहाँ टेलीविज़न समाचार को निष्पक्षता की पहचान मिली, उसमें ताजगी आई और वह पेशेवर हुआ, वही एक अंधी होड़ के कारण अनेक बार पत्रकारिता के मूल्य और उसकी नैतिकता का भी हनन हुआ। इसके बावजूद आज पूरे भारत में 200 से अधिक चैनल प्रसारित हो रहे हैं और रोज़ नए नए चैनलों में बाढ़ सी आ गई है और दिन प्रतिदिन ये अपने विकास पर आगे की तरफ अग्रसरित है। अगला है सिनेमा। तो जनसंचार का सबसे लोकप्रिय और प्रभावशाली माध्यम है सिनेमा। अब ये लोगों, इन तीनों को भी पीछे छोड़ कर करके और विशाल जनसमूह इसको अपनाने लगा और इसके माध्यम से लोगों को संदेश दिया जाने लगा। हालाँकि यह जनसंचार के अन्य माध्यमों की तरह सीधे तौर पर सूचना देने का काम नहीं करता, लेकिन परोक्ष रूप से सूचना, ज्ञान और संदेश देने का काम करता है। सिनेमा को मनोरंजन के एक सशक्त माध्यम के तौर पर देखा जा रहा है। सिनेमा के आविष्कार का श्रेय थॉमस अल्वा एडिसन को जाता है और यह सन अठारह सौ तिरासी ईस्वी में मिनेटिस्कोप की खोज के साथ जुड़ा हुआ है। अठारह सौ चौरानवे में फ्रांस में पहली फिल्म बनी the arrival of train. France में पहली फिल्म बनी थी the arrival of train. Cinema की तकनीकी में तेज़ी से बिकाऊ हुआ और जल्दी ही यूरोप और अमेरिका में कई अच्छी फिल्में बनने लगी। भारत में पहली मूक <laughs> फिल्म बनाने का श्रेय दादा साहब फाल्के को जाता है। ये चीज़ ध्यान देंगे कि भारत में पहली मूक बना, मूक फिल्म बनाने का श्रेय दादा साहब फाल्के को जाता है। यह फिल्म थी 1913 ईस्वी में बनी राजा हरिश्चंद्र। इसके बाद के दो दशकों में कई और मूक फिल्में बनी। इसके कथनांक धर्म, इतिहास और लोक गाथाओं के इर्द गिर्द बुने जाते रहे। 1931 में पहली बोलती फिल्म बनी आलम आरा। इसके बाद बोलती फिल्मों का दौर हुआ, दौर शुरू हुआ। आज़ादी मिलने के बाद जहां एक तरफ भारतीय सिनेमा देश के सामाजिक यथार्थ को गहराई से पकड़कर आवाज़ देने की कोशिश की, वहीं लोकप्रियता सिनेमा ने व्यावसायिकता का रास्ता अपनाया। एक तरफ पृथ्वीराज कपूर, महबूब खान, सोहराब मोदी, गुरुदत्त जैसे फिल्मकार थे, तो दूसरी तरफ सत्यजीत राय जैसे फिल्मकार जो एक अलग शैली पर लिखने का कार्य, इसकी जो कहानी होती थी वो एक अलग शैली पर लिखने का कार्य करते थे। मौजूदा समय में भारत हर साल लगभग 800 फिल्मों का निर्माण करता है और दुनिया का सबसे बड़ा फिल्म निर्माता देश बन गया है। यहाँ तक कि हिंदी के अलावा अन्य क्षेत्रीय भाषाओं और बोलियों में भी फिल्म बनती हैं और खूब चलती हैं। और एक बात और नोट करिएगा कि हर साल लगभग हिंदी में 800 फिल्में बनाई जाती हैं। अब अगला एक आता है इंटरनेट।
इंटरनेट जनसंचार का सबसे नया लेकिन तेज़ी से लोकप्रिय हो रहा माध्यम है। एक ऐसा माध्यम जिसमें प्रिंट मीडिया, रेडियो, टेलीविज़न, किताब, सिनेमा, यहाँ तक कि पुस्तकालय के सारे गुण मौजूद हैं। उसकी पहुँच दुनिया के कोने कोने तक है और उसकी रफ्तार का कोई जवाब ही नहीं। बहुत तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ती जा रही है। आजकल तो वर्तमान में आप देख सकते हैं कि लगभग अस्सी वो सॉरी नब्बे पंचानवे परसेंट लोगों के पास स्मार्टफ़ोन है और नब्बे परसेंट लोग लगभग इंटरनेट यूज़ कर करके और समस्त चीज़ों से परिचित। क्या भारत के गाँवों से चक्की चलाने वाला हो, रिक्शा खींचने वाला हो, खेती किसानी करने वाले से लेकर के बड़े बड़े अफसर तक अब स्मार्टफ़ोन और इंटरनेट अपने मोबाइल में रखते हैं और पल भर की खबरें तुरंत गूगल से पूछ लेते हैं, जान लेते हैं। ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। फिर कहते हैं कि सिनेमा देख सकते हैं, किताब पढ़ सकते हैं और विश्वव्यापी जाल के भीतर जमा करोड़ों पन्नों में से पल भर में अपने मतलब की सामग्री खोज लेते हैं। इतना अद्भुत तरीका ये हमारे पास है। यह एक अंतरक्रियात्मक माध्यम है, यानी आप इसमें मूक दर्शन नहीं, आप सवाल जवाब बहस मुबाहिसों के भाग लेते हैं, आप चैट कर सकते हैं और मन हो तो अपना ब्लॉग बनाकर पत्रकारिता के किसी बहस के सूत्रधार बन सकते हैं। इंटरनेट ने हमें मीडिया समागम यानी कवरेज के युग में पहुँचा दिया है और संचार की नई संभावनाएँ जगा दी है। हर माध्यम में कुछ क्षण और कुछ हर माध्यम में कुछ गुण और कुछ गुण अवगुण अवश्य होते हैं। इंटरनेट जहाँ पढ़ने लिखने वाले के लिए, शोधकर्ताओं के लिए संभावनाओं के नए कपाट खोले हैं, हमें विश्वग्राम का सदस्य बना दिया है, वहीं इसमें कुछ खामियाँ भी है। पहली खामी तो यह कि इसमें लाखों अश्लील पन्ने भर दिए गए हैं, जिसका बच्चों के कोमल मन पर बुरा असर पड़ता है। दूसरी खामी कि यह इसका दुरुपयोग किया जा सकता है। हाल के वर्षों में इंटरनेट के दुरुपयोग की कई घटनाएँ सामने भी आई हैं और होती रही हैं। एक और शीर्षक बनता है कि जनसंचार माध्यमों का प्रभाव। क्या प्रभाव है जनसंचार माध्यम का? तो आज के संचार प्रधान समाज में जनसंचार माध्यमों के बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। हमारी जीवन शैली पर संचार माध्यमों का ज़बरदस्त असर है। अखबार पढ़े बिना हमारी सुबह नहीं होती। वे रोज़मर्रा की खबरों के लिए रेडियो या टीवी पर निर्भर रहते हैं।
हमारी महानगरीय युवा पीढ़ी समाचारों और सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए इंटरनेट का उपयोग करने लगी। खरीद फरोख्त के हमारे फैसले तक पर विज्ञापनों का असर साफ देखा जा सकता है। यहाँ तक कि शादी ब्याह के लिए भी लोगों की अखबार या इंटरनेट के मैट्रिमोनियल पर निर्भर बढ़ने लगी है। टिकट बुक कराने और टेलीफोन का बिल जमा करने से लेकर सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल बढ़ा है। इसी तरह फुर्सत के क्षणों में टीवी, सिनेमा पर दिखाए जाने वाले धारावाहिकों और फ़िल्मों के ज़रिए हम अपना मनोरंजन करते हैं। कुल मिलाकर इतना कहा जा सकता है कि जनसंचार माध्यमों ने जहाँ एक ओर लोगों को सचेत और जागरूक बनाने के में अहम भूमिका निभाई है, वहीं उनके नकारात्मक प्रभावों से भी इनकार नहीं किया जा सकता। यह भी स्पष्ट है कि जनसंचार माध्यमों के बिना आज सामाजिक जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। ऐसे में यह ज़रूरी है कि हम जनसंचार माध्यमों से प्रसारित और प्रकाशित सामग्री को निष्क्रिय तरीके से ग्रहण करने के बजाय उसे सक्रिय तरीके से सोच विचार करके और आलोचनात्मक विश्लेषण के बाद ही स्वीकार करें। एक जागरूक पाठक, दर्शक और श्रोता के बतौर हमें अपनी आँखें, कान और दिमाग हमेशा खुले रखने चाहिए, तभी हम इस सारी समस्त चीज़ों पर जान पाएँगे, देख पाएँगे, सुन पाएँगे, समझ पाएँगे और अपनी प्रतिक्रिया दे पाएँगे। आगे जनसंचार माध्यम और संभावनाएँ, इसके खतरे आदि पे भी चर्चा हुई है और विभिन्न तरह के लेखन का कार्य भी इस पे हुआ है। तो कई तरह के लेखन के उद्धरण भी दिए गए हैं, ये आप अपनी पाठ्य पुस्तक में देखेंगे, पढ़ेंगे। किसी तरह की अगर कोई दिक्कत आपको होती है तो बेझिझक पूछने का प्रयास करेंगे। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।